हालेलुया हम इपिसियों के चौथे अध्याय के उसके 26 पद्व को देखते हैं तो यहां पास लिखा है क्रोध तो करो पाप मत करो सुरी अस्थ वह तक तक तुम्हारा क्रोध ना बना रहें यहां पास वचल क्या कहता मेडियो क्रोध तक करो पर पाप मत करो यानि कि हम अगर किसी बात के लिए गुसा होते हैं हमें उस बात को सुनकर या देखकर हमें क्रोध होता है तो क्रोध करो पाप मत करो ने गुसे में जब आते हैं आप क्रोध होते हैं तो आपको अपने मुझ से ऐसे असब्द नहीं कालना है जिससे आप पापी ठहरे सुर्य अस्थ होने तक तुम्हारा क्रोध ना बने रहे बहुसे भाई भाई रलाए जिसला होते हैं क्रोध होते हैं इस सुर्य ढलने से पहले आपको उस वेक्ति से जाकर मेल मिलाब करना है गलती आपकी हो चाहे दुसरी की हो आपको उनसे बादचित करना है अपना क्रोध को ठंडा करना है और उनसे मेल मिलाब करना है क्रोध करो और पाप मत करो इस वचन का अर्थ हम देखते हैं मती 15 के 10 ध्याय में यहाँ पास लिकें जो मुह में जाता है वह मनुश को असुध नहीं करता है पर जो मुह से निकलता है वही मनुश को असुध करता है जब हम कुरूध होते हैं तो हमारे मुह से ऐसी ऐसी बाते निकल जाती है जो हमें नहीं निकालना चाहिए इसलिए यहाँ पास ब कर जाते हैं लेकिन वचन कहता है मत्ती 15 के 10 में जो मुझ में जाता है वो मनुष को असुध नहीं करता है जो मुझ से निकलता है वही मनुष को असुध करता है यानि कि हमारे बोलने चालने हम पुरूध में आकर ऐसे मुझ से असद बाते निकालते हैं जिससे हम असुध हो ज तक हमारा जो क्रोध है ओ ठंडा हो जाना चाहिए दूसरा कुंतियों पांच के सतरह पद में लिखा है इसलिए अधी कोई मसी में है तो वा नई स्रिष्टी है पुरानी बाते बिद गई देखो सब नई हो गई है हालेलूया अगर आपके मन में किसी के परती क्रोध है किसी के परती बिरोध है किसी के परती जलन है तो उन सभी बातों का अपने हिर्दे से निकाल देजिए मसी में आने के बाद क्योंकि आप मसी में एक नई स्रिष्टी बन चुके हैं मेरे पियोग हालेलुया तो इस बात को एफिसियो 4 के 26 को आप पकड़े रहिए मत्ती 15 के 10 को और दुसरा पंतियो 5 के 17 ये पदो को अपने चीवन में इसको लगो किजिए परमिश्यर आपके चीवन में अद्भुतकारी चमतकार करेगा हालेलुया क्रोध करो पाप मत करो जो मुँँ में जाता मुश्य को असुद नहीं करता बलकि जो आपके मुँँ से सब्द निकलता है वही आपको असुद करता है इसलिए हम सोचें कि हम क्या बोल रहे है वो वचन का नुस्दार है या वचन के विरुत हालेलुया आसा करता हूँ यह वीडियो आपके जीवन में आसी सकान ठहरेगा इस वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए ताकि और भी लोग इस वचन को जानकर आसीश को प्राप्त कर सके नाइट का विडियो थोड़े में पोस्ट हो जाएगा तो आप देखिए और आज इसको प्राप्त कीजिए गड़ प्रेस जो